नमस्कार दोस्तों कैसे हैं अब दोस्तों यह है मेरा गुड हल का फ्लावर प्लांट जो कि पिछले साल गर्मियों में बखपूर मात्रा में फ्लावरिंग किया था और जो है नमबर महीने तक आप इस क्लिप में देख सकते हैं फ्लावरिंग इसमें होती रही थी लेकिन जैस जैसे सर्दी बढ़ती गई वैसे-वैसे यह अपने सभी पत्ते ड्रॉप करते गया और ड्रॉमैंसी में चला गया दिसमबर और जनुरी महीने के लिए लेकिन अभी जैसे कि दोस्तों फर्वरी महीना शुरू हो गया स्प्रिंग सिजन स्टार्ट होने लगा है वैसे-वैस से आप देख सकते हैं जितने भी नोड़ पार्ट हैं सभी के पास भी नोड़ पार्ट में जो हैं आपको न्यू शूट्स निकलते दिखाई दे रही है जो फॉलियाज है वो शुरू हो रही है तो दोस्तों जब स्प्रिंग सिजन शुरू होता है तो हमारे लगवग सभी परेनियल प्लांट जो रहते हैं समबर में फ्लाविंग करने वाले सभी की जो है न्यू ग्रोस शुरू हो जाती है तो फर्वरी महीने में या फिर मार्च महीने में आप भी जो है अपने गुड हैल के प्लांट को रिपोर्ट कीजिए सबसे इंपोर्टन काम नई मिट्टी में लगाईए और रूट प्रूनिंग कीजिए अगर जरूरत है तो दोस्तो मिट्टी जो है मैं पहले सी बनाकर रेडी कर लिया हूँ तो दोस्तो मिट्टी में मैंने जो कुछ भी लिया है सारी इंफ्रमेशन आपको इस वीडियो में आगे मिलेगी लेकिन मिट्टी से पह आड यार लाइट प्रूनिंग कर सकते हैं अपने प्लांट की शेप को ध्यान में रखते हुए इस तरह से प्रूनिंग कीजिए कि जब प्लांट में फोले शुरू हो निव शूट्स निकले तो प्लांट एक समान घना दिखाई दे और हरा बरा दिखाई दे तो यहां दोस में स्टैम के पास से काट कर हटा देनी चाहिए लेकिन मैं सिर्फ यह नीचे की दो ही स्टैम को पास से काट कर हटा देता हूँ वाकि उपर की जो दो हैं उनको मैं जो हूँ उनकी हलकेल की सी टिप को जो मैं प्रून कर देता हूँ तो दोस्तों स्प्रिंग सीजिन में यान इस गुड़हल के प्लांट को पोर्ट में से बहर निकालते हैं और देखते हैं क्या रूट प्रॉनिंग की जूरत है या नहीं है बाकि आप दोस्तु लाइट प्रॉनिंग आप गर्मी भर कभी भी अपने गुड़हल के प्लांट में कर सकते हैं ये दोस्तों मैंने जो है अगस्त महीने में गोबर की सड़ीवी खाद की मल्चिंग कर दी थी और इसी के उपर मैं जो हुँ हलकी फलकी गुड़ाई करते रहता था और जो हुँ थोड़ा थोड़ा पानी अड़ करते रहता था इस खाद में मैं मुश्र कभी खतम नहीं होने देता था तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो खाद मैं हटा रहा हूँ तो आपको गुडहल प्लांट की काफी सारी रेशेदार बारीक रूट्स दिखाई दे रही मैं पास से आपको दिखाता हूँ तो अभी आप देख सकते हैं कितनी सारी बारीक रूट्स दिखाई दे रही है ये रेशेदार रूट्स नहीं की हल्प से नूट्रेंट्स प्लांट इनटाइक करता है तो मैं यहां दोस्तों ज़्यादा समय नहीं लेता हूँ यहां से मैं वीडियो को fast forward कर देता हूँ ताकि जो है हमारा कीमती समय बचे इस वीडियो में ये लीजी दोस्तो हमारा जो गुड़ल का प्लांट है अब गमले में से बाहर निकल आया और आप देख सकते हैं कितनी अधिक संक्या में जो हैं रूट्स बनी हुई है मतलब दोस्तो पिछले 11-12 महीने में हमारे इस गुड़ल प्लांट की इतनी जादा रूट बनी हुई हैं गमले में भी आप देख सकते हैं काफी सारी रूट जो हैं तो दोस्तो हम इस प्लांट को अगर रिपोर्ट इस फर्वरी में नहीं करते हैं तो क्या होगा हमारे प्लां सीजन में उसकी रूट प्लांट में बहुत जादा रूट बनी होई हैं तो दोस्तो बहुत जल्दी फिरसे प्लांट में इतनी जादा रूट बन जाएंगी कि पुरा गमला रूट के साथ जड़ों से भर जाएगा तो जब गमले में जगा नहीं बचेगी रूट्स को फैलने के लिए तो उस कंडिशन में मेरे प्लांट की ग्रोथ नहीं होगी तो ग्रोथ कंटीनू होती रहे इसलिए जो हमें रूट प्रूनिंग फर्वरी मार्च महिने में या फिर स्प्रिंग सीजन में कर देना चाहिए होगा कि हमारे पोर्ट में काफी सारी न्यू रूट्स की ग्रोथ के लिए जगा होगी और न्यू रूट्स की ग्रोथ के साथ प्लांट की भी ग्रोथ काफी बढ़िया होगी तो चली दोस्त हम जल्दी से अपने इस प्लांट को जो है नई मिट्टी में रिपोर्ट कर देत इसमें दोस्तों गोबर की सड़ी हुई खाद और 20% इसमें रिवर सेंड तो दोस्तों इस तरह से आपने प्लांट को रिपोर्ट कर देने के बाद भरपूर मातरा में पानी देना है और पोर्ट को आपने पार्शल सन में रखना है या फिर आप ग्रीन नैट के नीचे भी रख सकते हैं लेकिन मैं यहां दोस्तों नॉर्मल पानी की जगा गोबर की सड़ी खाद का लिकर्ट फर्टिलाइजर यूज कर रहा हूँ तो दोस्तों भरपूर मातरा में पानी देने के बाद आपने जो है ग्रीन नैट के नीचे पोर्ट को रखना है या फिर पार्शल सन में पोर्ट को रखना है चार से पांथ दिन के लिए उसके बाद आप जो फुल सन वाली जगा पर शिफ्ट कर सकते हैं या फिर सब्ता भर भी जो है इंडारेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं आज की वीडियों दोस्तों बस इतना ही मिलते हैं किसी और नए वीडियों किसी और नए टॉपिक साथ अब तक के लिए थैंक्स पूर वाचिंग